हेलो बच्चों, let's read the question first. The question says how many ATP molecules are obtained from fermentation of one molecule of glucose. तो हमसे यहाँ पर पूछा गया है ATP molecules कितने मिलेंगे अगर हम fermentation कराते हैं किसका, एक glucose का। तो बच्चों glucose का, glucose जब ग्लाइकोलिसिस में जाता है तो क्या प्रोड्यूस करता है, पायरुविक एसिड। पायरुविक एसिड का प्रोडक्शन होता है। इसमें आपको क्या मिलता है, टू ATP का नेट गेन होता है, net gain of two ATP, net gain. अब इसके बाद क्या होता है, इसके बाद पायरुविक एसिड से क्या बनता है बच्चों, पायरुविक एसिड से बनता है एथेनॉल, एथेनॉल प्लस CO2 बनता है, CO2 बनता है। ये क्या होता है, अल्कोहलिक fermentation होता है। अब इसके इस टाइम पर यहाँ पर क्या बन रहा है, यहाँ पर बन रहा है NAD plus NADH, NADH से NAD बन रहा है। तो अगर हम बात करें यहाँ पर तो कितने टोटल, अ, जो है ATP हमें मिल रहे हैं glucose से पूरा इथेनॉल तक आने में हमें सिर्फ टू ATP का नेट गेन हो रहा है, जो कि किससे हो रहा था, ग्लाइकोलिसिस से हो रहा था। बाकी फिर हमें कोई ATP जो है वो नहीं मिला। ठीक है बच्चों, तो अगर हम बात करें हमारे करेक्ट आंसर की, तो हमारा करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा टू। तो यहाँ पर ए पे हमें टू दिया हुआ है, यहाँ पे फोर दिया हुआ है, ये गलत है, थ्री दिया हुआ है, ये गलत है, फाइव दिया हुआ है, ये गलत है। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा बच्चों, ऑप्शन नंबर ए आपका राइट आंसर हो जाएगा। होप आप लोगों को ये सोल्यूशन समझ में आया हो बच्चों। Thank you, all the best.